निमागेला, नन्ना नवस्कार गडो, आज चैत्र नवरात्र के पावन आउसर पर मुझे ताई चामुंडेश्वरी के आशिरवाद लेने का आउसर मिल रहा है मैं ताई चामुंडेश्वरी, ताई भुमनेश्वरी और ताई कावेरी के चर्णों में प्रणाम करता हूँ मैं सबसे पहले आदर्णिय देव गोडा जी का रदेश से आभार बेक्ते करता हूँ आज भारत के राजनीती के पटल पर सबसे सीनियर मोस्ट राजनेता है और उनके आथिरवाद प्राप्त करना ये भी एक बहुत बड़ा सौभाग्य है उन्होंने आज जो बाते बताई काफी कुछ मैं समझ पाता था लेकिन मैं रदेश से उनका बहुत आभारी हूँ साथियों मैं सुरू और करना टका की धर्ती पर शक्ति का आशिरवाद मिलना यानि पूरे करना टका का आशिरवाद मिलना इतनी बड़ी संख्या में आपकी उपस्तिती करना टका की मेरी माता और बहनों की उपस्तिती ये साब बता रही है कि करना टका के मन में क्या है पूरा करनाट का कह रहा है फिर एक बार पिर एक बार पिर एक बार साथियों आज का दीन इस लोग सभाज चुनाव और अगले फाइवर के लिए एक बहुत एहम दीन है आज ही बीजेपी ने अपना संकल्प पत्र जारी किया है ये संकल्प पत्र मोदी की गारंटी है और देव गोडाजी ने भी गारंटी का उले किया है ये मोदी की गारंटी है कि हर गरीब को अपना घर देने के लिए थ्री करोर नए घर बनाए जाएंगे ये मोदी की गारंटी है कि हर गरीब को अगले फाइव यर तक फ्री राशन मिलता रहेगा ये मोदी की गारंटी है कि सेवन्टी यर की आयू के उपर के हर सीनियर सिटिजन को आयुश्मान योजना के तहट फ्री चिकित्सा मिलेगी ये मोदी की गारंटी है कि हम थ्री करोर महिलाओं को लखपती दीदी बनाएंगे ये गारंटी करणा टका के हर व्यक्ति का हर गरीब का जीवन बहतर बनाएगी साथियों आज जब हम तेन यर्द पहले के समय को याद करते हैं तो हमें लगता है कि हम कितना आगे आये हैं डिजिटल इंडिया ने हमारे जीवन को तेजी से बदला है बीजेपी का संकल्प पत्र अब बविश के और बड़े परिवर्तनों की तस्वीर है ये नए भारत की तस्वीर है पहले भारत खस्ता हाल सड़कों के लिए जाना जाता था अब एक्सप्रेस भेज भारत की पहचान है आने वाले समय में भारत एक्सप्रेस भेज वाटर में और एर्वेज के वर्ल्ड क्लास नेट्वर्क के लिए निर्मान से विश्व को हैरान करेगा दस साल पहले भारत टेक्नोलोजी के लिए दूसरे देशों की और देखता था आज भारत चंद्रियान भी बेज रहा है और सेमी कंडक्टर भी बनाने जा रहा है अब भारत विश्व का बड़ा इनोवेशन हब बनकर उबरेगा यानि हम पूरे विश्व के लिए सस्ती मेडिसीन सस्ती टेक्नोलोजी और सस्ती गाडिया बनाएंगे भारत वर्ल्ड का रिसर्ट एंड डेवलप्मेंट आर एंडी हब बनेगा और इसमें वैज्ञानिक रिसर्ट के लिए वन लाग करोर रुपिय के फंड की भी बड़ी भूमी का होगी करनाटका देश का आईटी और टेक्नोलोजी हब है यहां के युवाओं को इसका सबसे ज़्यादा लाब मिलेगा साथियों हमने संकल्प पत्र में स्थानिय भाषाओं को प्रमोट करने की बात कही है हमारी कंड़ा देश की इतनी सम्रद्ध भासा है बीजेपि के इस मिशन से कंड़ा का विस्तार होगा और उसे बड़ी पहचान मिलेगी साथ ही हमने विरासत के विकास की गारेंटी भी दी है हमारे कंड़ा टका के और रोजगार के नए आवसर सुरुजीत होगे साथियों इन सारे लक्षों की प्राप्ति के लिए बाजपा जरूरी है एंडिये जरूरी है एंडिये जो कहता है वो करके दिखाता है आर्टिकल 370 हो तीन तना के खिलाब कानून हो महिलाओं के लिए आरक्षन हो या राम मंदिर का भग्व निर्मान भाजपा का संकल्प मोदी की गारंटी होता है और मोदी की गारंटी को सबसे बड़ी ताकत कहां से मिलती है सबसे बड़ी ताकत आपके एक वोट से मिलती है आपका हर वोट मोदी की ताकत बढ़ाता है आपका हर एक वोट मोदी की उर्जा बढ़ाता है साथ्यों करनाटर का में तो एंडिये के पास हट्री देवगोडा जी जैसे वरिष्ठ नेता का मारदर्शन है हमारे पास इदुरप्पा जी जैसे समर्पित और अनुभवी नेता है हमाएं एच़डी कुमार स्वामी जी का सक्रियस सयोग है इनका ये अनुभव करनाटर का के विकास के लिए बहुत काम आएगा साथियों करनाटर का उस महान परंपरा का वाहग है जो देश की एकता और अखंता के लिए अपना सब कुछ बलिदान करना सिखाता है यहां सुत्तूर मड़के संतों की परंपरा है राष्ट्र कवी कुएंपु के एकता के स्वर है फिल मार्सल करियप्पा का गवरव है और मैसुरू के राजा कर्ष्णराज वाडिय के द्वारा किये गए विकास कारियर आज भी देश के लिए एक प्रेरणा है यह वो धर्ती है जहां कोड़ो की माताएं अपने बच्चों को राष्ट सेवा के लिए सेना में बेजने के सपना देखती है लेकिन दूसरी तरफ कॉंग्रेस पार्टी भी है कॉंग्रेस पार्टी आज टुकडे टुकडे गैंकी सुल्तान बनकर गुम रही है देश को बांटने तोड़ने और कमजोर करने के कॉंग्रेस पार्टी के खतरनाक इरादे आज भी बैसे ही है आर्टीकल 370 के सवाल पर कॉंग्रेस के राष्टिय अद्रक्ष ने कहा कि कश्मीर का दूसरे राज्जों से क्या सम्मन और अब तो कॉंग्रेस देश से ग्रना की सारी परंपप्य पसीमाये पार कर चुकी है करना टका की जनता साच्छी है कि जो भारत के खिलाब बोलता है कॉंग्रेस उसे पुरसकार में चुनाव का टिकट दे देती है और आपने हाल में एक और दरश्य देखा होगा कॉंग्रेस की चुनावी रेली में एक व्यक्ति ने भारत माता की जय के नारे लगवाए इसके लिए उसे मंच पर बैठे नेताओं से परमिशन लेनी पड़ी क्या भारत माता की जय बोलने के लिए परमिशन लेनी पड़े क्या ऐसी कॉंग्रेस को देश माप करेगा ऐसी कॉंग्रेस को करना टेगा माप करेगा ऐसी कॉंग्रेस को मैसूरी उसाप करेगा पहले बंदे मातरम का विरोथ और बारत माता की जय कहने तक से चीड ये कॉंग्रेस के पतन की पराकास्था है साथियों आज कॉंग्रेस पार्टी सत्ता के लिए आग का खेल खेल रही है आज आप देश की दिशा देखिए और कॉंग्रेस की भाष्णा देखिए आज विश्व में भारत का कात और सम्मान बढ़ रहा है बढ़ रहा है दुनिया में भारत का नाम हो रहा है नहीं हो रहा है भारत का गवरो बढ़ रहा है नहीं हो रहा है हर भारतियों को दुनिया गर्व से देखते हैं और नहीं देखते हैं तो कॉंग्रेस के नेता वी देशों में जाकर देश को निचा दिखाने के कोई मौके छोड़ते नहीं है देश अपने दुश्मनों को अब मुझ तोड जवाब देता है तो कॉंग्रेस सेना से सर्जिकल स्ट्राइक के सबुद मांगती है आतंकी गतिविद्यों में शामेल जिस संगधन पर बैन लगता है कॉंग्रेस उसी के पोलिटिकल विंग के साथ काम कर रहा है करनाटका में तुष्टी करन का खुला खेल चल रहा है परवत्यों हरों पर रोक लगाने की कोशिस हो रही है धार्मी गंडे उतरवाए जा रहे हैं आप मुझे बताईए क्या बोर्ट बैंक का यही खेल खेलने वालों के हाथ में देश की बाग डोर दी जा सकती है दी जा सकती है साथ यों हमारा मैसुरू तो करनाटका की कल्चरल कैपिटल है मैसुरू का दसरा तो पूरे विश्व में प्रसिद्ध है 22nd January को आयोद्या में 500 यर्ज का सपना पूरा हुआ पूरा देश इस आउसर पर एक हो गया लेकिन कॉंग्रेस के लोगों ने उनके साथी दलों ने राम मंदिर की प्रान प्रतिष्टा जैसे पवित्र समारों तक पर विश्वमन किया निमंत्रन को ठुकरा दिया जीतना हो सकाइनों ने हमारी आस्था का अपमान किया कॉंग्रेस और इंडिया लाइस में राम मंदिर प्रान प्रतिष्टा का बाइकोट कर दिया इंडिया लाइस के लोग सनातन को समाप्य करना चाहते हैं हिंदू धर्म की शक्ति का बिनास करना चाहते हैं लेकिन जब तक मोदी है जब तक मोदी के साथ आपके आशिरवाद है ये नफरती ताकतें कभी भी सफल नहीं होगी ये मोदी की गारंटी है साथियों 2024 का लोग सबा चुनाओ अगले फाइव यर्थ नहीं बलकि 2047 के विख्षीद भारत का बविश्यत ताय करेगा इसलिए मोदी देश के विकास के लिए अपना हर पल लगा रहा है पल पल आपके नाम पल पल देश के नाम 24 by 7 24 by 7 for 2047 मेरा तेन यर्थ का रिपोर्ड कार्ड भी आपके सामने है मैं करना टका की बात करूं तो करना टका के फोर करोर से जादा लोगों को मुप्त राशन मिल रहा है फोर लेक फिप्टी थाउजन गरीब परिवारों को करना टका में पी एम आवास मिले है वन करोर फिप्टी लेक से जादा गरीबों को मुप्त रिलाज की गारंटी मिली है नेश्टनल हाइवे के डेटवर का भी यहाँ बड़ा विस्तार किया गया है मैं सुरू से बैंगलूरू के बीच एक्सप्रेस बे ने इस छेत्र को नई गती दी है आज देश के साथ साथ करना टका में भी बंदे भारत ट्रेने दोड रही है जल जीवन मिशन के तहट एक थावजन से अधिक गावों में लोगों को नल से जल मिलने लगा है ये नतीजे बताते हैं कि अगर नियत सही तो नतीजे भी सही आने वाले फाइव वियर्स में विकास के काम गरीब कल्यान की ये योजनाए शत्प्रतिशत लोगों तक पहुँचेगी ये मोदी की गारंटी है साथ्यों मोदी ने अपने टेन यर्द का हिसाब देना अपना कर्टब्य माना है क्या आपने कभी कॉंग्रेस को उसके 60 यर्स का हिसाब देते देखा है क्योंकि कॉंग्रेस के वाल समस्या पैदा करना जानती है कॉंग्रेस दोखा देना जानती है करना टका के लोग इसी पीड़ा में फसे हुए है करना टका कॉंग्रेस पार्टी की लूट का ATM स्टेट बन चुका है खाली लूट के कारण सरकारी खजाना खाली हो चुका है विकास और गरीब कल्याण की योजनाओं को बंद किया जा रहा है वादा किसानों को मुफ्त बिजली का था लेकिन किसानों को पंप सेट चलाने तक की बिजली नहीं मिल रही युवाओं की छात्रों की स्कॉलर्शिप तक में कटोती हो रही है किसानों को किसान सम्मान नीदी में राज्य सरकार की और से मिल रही फोर थाउजन रुपे बंद कर दिये गए हैं देश का आईटी हब बैंगलुरू पानी के गनगोर संकर से जूज रहा है पानी के टैंकर की काला बाजारी हो रही है इन सब के भी कॉंग्रेस पार्टी को चुनाव लड़ाने के लिए हंड्रेड्स अब करोर रुपीज ब्लैक मनी करना टका से देश भर में बेजा जा रहा है ये कॉंग्रेस सासन का मोडल है जो अप्राजिनों ने करना टका के साथ किया है इसकी सजा उन्हें 26 एप्रिल को देनी है 26 एप्रिल को देनी है साथियों मैसुर से NDA के उमीदवार शी यद्वीर कृष्णाजात यमराज वाडियर चामराज वाडियर चामराज नागर से वी एस बालाराज हासन लोगसभा से NDA के सिर्फ प्रजवाल रह मन्ना और मन्डिया से मेरे मित्र H.D. कुमार स्वामी आने वाली 26 एप्रिल को इनके लिए आपका हर वोट मोधी को मजबूती देगा देश का भविश्यत तै करेगा मैं सुरू की धर्ती से मेरी आप सभी से एक और अपील है मेरा एक काम करोगे जड़ा हाथ उपर बता करके बताईए करोगे करना टका के गरगर जाना हर किसी को मिलना और मोधी जी का प्रणाम पहुचा देना पहुचा देंगे मेरे साथ बोलिये भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद